Hello student, welcome to our channel CS engineering Gyan. आज के tutorial में बच्चों ने बहुत डिमांड करी है कि अभी हमारे exam है तो आप computer network के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिए। अभी हमारे इसकी सीरीज चल रही है बट उसमें हमने कुछ ही टॉपिक अभी कवर किए हैं, तो आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लीजिए जो आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसमें ट्वेंटी क्वेश्चन मैंने लिखे हुए हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में आए हुए क्वेश्चन है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है define computer network, discuss various types of network. सबसे पहले आपको computer network को डिफाइन करना है, उसके बाद discuss various type of network topology, कितने टाइप की आपकी टोपोलॉजी होती है उनको डिफाइन करना है, और describe various advantage and disadvantage of each topology, हर एक टोपोलॉजी की आपको एडवांटेज डिसएडवांटेज बतानी है। ये हम अपने सीरीज में कवर कर चुके हैं, तो आप इसे देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what are the application of computer network. Computer network की आपकी एप्लीकेशन क्या होती है वो आपको यहाँ पर डिफाइन करनी है। तो इसमें कंप्यूटर का यूज क्या होता है, कैसे आप यूज करते हैं, एप्लीकेशन uh, कहाँ पर उसे यूज करते हैं, तो वो सब आपको यहाँ पर डिफाइन करना है। ये भी हम लोग वीडियो में बता चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड है आपका what is OSI model, open system inter OSI model आपका क्या है, explain the functionality and protocol and services of each layer. हर एक लेयर की आपको फंक्शंस बताने हैं, उसमें प्रोटोकॉल जो यूज होते हैं उन्हें आपको बताने हैं, और लेयर में आपका एक्चुअल में वर्क कैसे होता है ये भी हम लोग प्रॉपर एक डायग्राम के थ्रू मैंने ये वीडियोस में आपको बताया हुआ है। एक बार आप वो वीडियो भी देख लीजिएगा, उसमें आपका जो डायग्राम है वो इंपॉर्टेंट है, तो इसमें डायग्राम आपका इंपॉर्टेंट है एंड उसके बाद हर एक लेयर की आपकी फंक्शनैलिटी भी इसमें डिफाइन है। नेक्स्ट है आपका एक्सप्लेन दी फॉलोइंग, इसमें आपको डिफरेंट टर्म आपको एक्सप्लेन करना है, LAN, local area network, MAN, WAN and ARPANET. ARPANET आपका सबसे पहला network है, उसके अलावा LAN, local area network, metropolitan area network, wide area network, ये भी आपके टाइप्स ऑफ network हैं, ये भी हम लोग कवर कर चुके हैं अपने वीडियो सीरीज में, तो आप वहाँ चेक कर लीजिएगा अगर। और ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ये आपका डायरेक्ट भी पूछ सकता है, लैन मैन वैन में डिफरेंस भी आपका पूछ सकता है, तो ये आपको याद करना है ये क्वेश्चन भी। What is TCP IP model? TCP IP model आपका क्या है, explain the functionality and protocol and services of each layer, compare it with OSI. आपको टीसीपी आईपी मॉडल के बारे में पहले बताना है, फंक्शनैलिटी एंड प्रोटोकॉल, कौन से लेयर में क्या प्रोटोकॉल आपका यूज होता है, फोर लेयर में डिवाइडेड करता है ये, ओएसआई के साथ इसको कंपेयर भी करना है। तो ओएसआई में आपके सात लेयर होती हैं, टीसीपी आईपी में आपकी फोर लेयर होती हैं, तो उन लेयरों में हर एक लेयर में पर्टिकुलर प्रोटोकॉल आपके यूज होते हैं सिक्योरिटी डेटा सेंड करने के, वो आपको यहाँ पर बताना है। नेक्स्ट है what is IP address, how it is classified, how is subnet address addressing perform. तो आपका आईपी एड्रेस क्या होता है, कैसे उसको क्लासीफाई आप करते हैं, कितने पार्ट्स में आप डिवाइडेड करते हैं, और सबनेट एड्रेसिंग पर कैसे आपकी परफॉर्म होती है, वो आपका एक क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका नेटवर्किंग का।
इसके बाद आता है आपका explain the following is TCP and UDP. दोनों ये टीसीपी आईपी में आपके प्रोटोकॉल यूज होते हैं, transmission control protocol and UDP user datagram protocol. तो इनके बारे में आपको मिल जाएगा जब हम लोग टीसीपी आईपी मॉडल पढ़ेंगे तो उसमें आपको ये मिल जाएगा। इसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका वो है what are pure ALOHA and slotted ALOHA. Pure ALOHA क्या होता है आपका, स्लॉटेड अलोहा क्या होता है, उसको डिफाइन आपने करना है। Consider the delay of the both at the low load, low load पे आपका क्या डिले ये परफॉर्म करता है, which one is less and explain your answer. आपको डिफाइन करना है और एक्सप्लेन करना है प्रॉपर फॉर्मेट में अलोहा को। तो प्योर अलोहा, स्लॉटेड अलोहा कैसे आपका काम करता है वो आपको डिटेल में डिफाइन करना है। नेक्स्ट है explain in detail C S M A protocol in detail. C S M A आपका कैसे वर्क करता है, कैसे ये वर्क होता है, आपका प्रोटोकॉल कितने पार्ट में आपका डिवाइडेड होता है, कैसे आ, कैसे ये सिक्योरिटी आपके प्रोवाइड करता है वो आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है explain in detail C S M A oblique C D protocol in detail, how it detect a collision. Collision detection के लिए आपके यूज होते हैं तो वो कैसे डिटेक्ट करता है वो भी आपको यहाँ पर डिफाइन करना है इस क्वेश्चन में। What is I P v six? I P v six आपका लेटेस्ट वर्जन है आपका। Explain its advantage over I P v four. I P v four की तुलना में ये कैसे आपका एडवांटेज क्या प्रोवाइड करता है आपको। इट्स फ्रेम फॉर्मेट, इसका फ्रेम फॉर्मेट आपका क्या है वो भी आपको इसमें क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। तो ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। I P v four and I P v six में आपका डिफरेंस पूछ लेता है, तो वो है आपका। एक्सप्लेन द फॉलोइंग, ये टर्म आपसे पूछ लेता है कि फायरवॉल क्या होता है, आपका आईपी एड्रेस क्या है, सबनेट मास्क क्या है, डीएनएस क्या है, domain name system, peer to peer network and server based network. ये network आपके डिवाइडेड होते हैं दो पार्ट में, peer to peer direct connection होता है या सर्वर के थ्रू आपका कनेक्शन होता है, वो आपको यहाँ पर डिफाइन करना है। What are the H T T P and H T T P S protocol? तो H T T P hypertext transfer protocol and H T T P S is secure. तो इन दोनों में आपका क्या डिफरेंस है, कैसे ये वर्क परफॉर्म करते हैं, तो वो आपको यहाँ पर बताना है, इनके बारे में आपको डिफाइन करना है। What do we mean by I C M P protocol and D H C P protocol? I C M P protocol और D H C P protocol कैसे वर्क करते हैं, इनका मीनिंग क्या है, आ, कैसे आपको ये सिक्योरली डेटा सेंड करने में हेल्प करते हैं, तो वो सब आपको यहाँ पर डिफाइन करना है इस क्वेश्चन के अंदर। तो ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कंपेयर करने को बोलते हैं आपसे hub, switch, router, gateway and इसके अलावा मॉडम भी है आपका, उनमें डिफरेंस, इनको कंपेयर करने के लिए बोलते हैं कि हर में आपका कैसे वर्क करते हैं आप लोग, ये हम बता चुके हैं, ये वीडियो में मैंने पहले से डिफाइन किया है तो आप देख लीजिएगा उसको भी। What is the difference between the I P configure and I P if config, इन दोनों में आपका डिफरेंस क्या है? ये दोनों आपके कॉन्फ़िगरेशन के लिए होता है। जब आप आईपी कॉन्फ़िगर करते हैं तो कैसे आप करते हैं, क्या डिफरेंस है इनके बीच में, ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में आपका आया हुआ है। What are the unicasting, anycasting, multicasting and broadcasting, ये आपके क्या होते हैं टर्म, इनको आपको डिफाइन करना है। ब्रॉडकास्टिंग क्या है, यूनिकास्टिंग क्या है, मल्टीकास्टिंग क्या है, एनीकास्टिंग क्या है आपकी, उसको डिफाइन करना है आपने। What are the private and special IP address, private आईपी एड्रेस क्या होता है आपका, पब्लिक आईपी एड्रेस क्या होता है, वो आपको डिफाइन करना है इसमें। ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नेटवर्किंग से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you mean by cryptography, explain different types of cryptography. Cryptography mainly आपका सिक्योरिटी सेशन लेयर में ही काम करता है आपका, कि क्रिप्टोग्राफी क्या होती है, कितने टाइप की आपकी क्रिप्टोग्राफी होती है, सिमेट्रिक असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी, फिर उसके डिफरेंट सिमेट्रिक में सेम की यूज होती है एनक्रिप्ट डिक्रिप्ट के लिए, असिमेट्रिक में आपका डिफरेंट की होती है पब्लिक प्राइवेट की, तो वो कॉन्सेप्ट भी आपका इसमें जनरेट होता है क्रिप्टोग्राफी में। इसके बाद एक आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी इसमें बन जाता है C S M S C D से related. Consider building a C S M S C D network running at one G B P S, one giga per hertz से आपका ये रनिंग कर रहा है network over a one kilometre cable with no repeater, इसमें कोई भी रिपीटर आपका नहीं है। The signal speed in a cable is this kilometre per second, what is the minimum frame size. तो इसमें फ्रेम का साइज आपका क्या होगा वो आपको बताना है। तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है, अगर आप चेक करेंगे नेट पे तो आपको ये आंसर भी मिल जाएगा इसका। इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है आपका, उसमें आपको केवल वैल्यू एंटर करनी है। सेम आपका ये एक large F D D I ring has hundred station and a token rotation time of 40 millisecond, the token holding time is 10 millisecond, what is the maximum achievable efficiency of the ring. तो रिंग की एफिशिएंसी आपको बतानी है। तो ये भी एक क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में आया है। इसमें भी आपका डायरेक्ट फॉर्मूला है, वैल्यू आपको रखनी है और रिजल्ट आपका ये फाइंड आउट कर देगा। तो ये भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये सारे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं नेटवर्किंग से रिलेटेड। तो यहाँ पर मैंने 20 क्वेश्चन आपको ये डिफाइन कर दिए हैं। सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में आए हुए क्वेश्चन हैं, तो आप एक बार इनको देख लीजिएगा। कुछ क्वेश्चन आपको वीडियो में मिल जाएंगे, बट कुछ क्वेश्चन हमारे आने वाली वीडियो में आपको मिलेंगे। मैक्सिमम, मैक्सिमम क्वेश्चन हमने कर रखे हैं कवर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आएंगे क्वेश्चन वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेंगे। Thank you student.